Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं बनाऊंगी भटूरे। तो भटूरे के लिए मैंने ये सब सामग्री लिया है। तो भटूरे के लिए मैंने मैदा यहाँ पर लिया है, 2 से 2.5 कप मैंने यहाँ पर मैदा लिया है। और यहाँ पर मैंने दही लिया है, 4 से 5 चम्मच दही और 2 से 3 चम्मच मैंने सूजी लिया है। स्वाद अनुसार मैंने नमक भी लिया है। और यहाँ पर मैंने 1 चम्मच sugar लिया है और sugar को मैंने पाउडर कर लिया है। और यहाँ पर मैंने बेकिंग सोडा लिया है। तो अभी ये सभी सामग्री को मैं अभी मैदा से मिला लेती हूँ अच्छी तरह से। तो यहाँ पर मैंने जितना भी सामग्री का नाम बोला है, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं। और अभी अच्छी तरह से इसे हम गूंदेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी देकर इसे अच्छी तरह से हमें गूंद लेंगे। और अभी ये मैदे का डो बहुत ही अच्छी तरह से हो गया है। और अभी इसमें मैं 1 चम्मच इसके ऊपर हल्का से लगा लेती हूँ और इसे मैं कवर कर लेती हूँ 15 से 20 मिनट तक। तो अभी 20 मिनट के बाद मैं इसे निकाल लेती हूँ और ये डो बहुत ही अच्छी तरह से अभी बिल्कुल रेडी है भटूरे बनाने के लिए। तो चलिए फिर बनाते हैं।
तो भटूरे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई पे तेल लिया है और तेल अच्छी तरह से गर्म भी हो चुका है। तो चलिए अभी बनाते हैं भटूरे। और ये आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से ये भटूरे फूल रहा है, बिल्कुल दुकान के जैसा। हाँ, इसका साइज आप छोटा या बड़ा वो आपके हिसाब से आप रखेंगे। तो ये देखिए बन गया मेरा भटूरा और कितना अच्छा से ये फूला है, दुकान की तरह दिख रहा है। तो आपको कैसा लगा वीडियो आप मुझे ज़रूर बताना। Thank you for watching my video. धन्यवाद।